हेलो फ्रेंड चाहर स्वागत है डिव एकड़ेयं हैं हाज लुए बीटेल में बात करने वाले हुए किसी जोग जहां पे आपको एक्सपीरियंस की ज़रूर नहीं है अगर हाख फ्रेशर है अगर आपके पास कोई स्कील नहीं है कोई डिग्री नहीं है यह qualification नहीं है तो भी definite apply कर सकते हो खास बात यह है कि यह government work है government website है जहां पर आपको apply करना है अगर आपके पास 10th या 12th pass है या 20th या 12th fail है तो भी apply कर सकते हो without any exam यह government job है इसलिए इसमें fraud नहीं हो सकता है किस तरह से apply करना है कैसे apply करना है वो सारी video साजी सुड़िया में step by step सिखेंगे तो video को skip तो बिल्कुल मत कीजिएगा व्यूंकि आपको आज government job के related बहुत अच्छी website आप यहां पे 16 minute काम करते हो तो आपको पूरे के पूरे 900 रूपे यहां पे मिल जाते है means यह एक अच्छी amount हो गए अगर आप दिन में पांच गंडे भी करन करते हो तो आप दिन के 5000 तब कर सकते हो यह एक government website है simply यहां पे कुछ basic simple task है वो आपको करने है किस तरह से करने है वो सारी details इस वीडियो में step by step सिखेंगे new आयो हो हमारी चैनल में तो subscribe करतीजेगा वीडियो गो like करतीजेगा चलिए हम start करते है कौन सी वो website है simply आपको यहां पे open कर देना है री स्पीन जैसे री स्पीन लिखते हो देखो यहां पे फर्स लिंक की आ रही है इंडिया इंस्टिट्यूट ओफ साइंस यहां पे simply आपको क्लिक करना है देन आपको यहां पे website open होके आजए कि आप इसका view कुछ इस तरह से वो देख सकते हो देन आपको यहां पे click करना है यह 3 वाली dots पे इन आपको यहां पे click करना है openings पे जैसे openings पे click करते हो देखो यहां पे इस first speech recording आपको simply उस पे क्लिक करना है जैसे ही क्लिक करते हो देखो एक PDF आपके पास यहाँ ओपन होके आगई यहाँ पे मेंशर है जो प्रोफाइल नेम तो यहाँ पे नेम है अब जो भी लेंग्विज सिलेक करते हो उसके रिलेड़ बेजिक डिगरी आपके पास होना चाहिए जोब लोकेशन के क्या है यहां पे तो इस वर्कें बी डन फ्रॉम एनिवेर आप कहीं से भी कभी भी कर सकते हो qualification की requirement क्या है इसमें तो देखो un degree graduate graduate post graduate can also apply means आपके पास degree नहीं है तो भी apply कर सकते हो है तो भी apply कर सकते हो fresh and experience both can apply for these jobs basic requirements है यहाँ पे renumeration basic renumeration में क्या है यहाँ पे तो देखिए rupees 900 for every 16 minutes of effective duration यहाँ पे आपको one hour के लिए इतनी amount pay कर रहा है job description क्या है यहाँ पे तो set of topics will be given to you and tasks will be read understand and get familiarized with the given set of topics in agriculture finance and general domains यहाँ पे कुछ आपको simply task दिये जाएंगे उसको आपको समझना है read करना है and write करना है you have to means speech करना है बोलना है you have the converse talk to people means आपको बात्चीत करनी है अपनी language में chosen language means अपनी language में तो यह एक अच्छा सा platform हो गया कि आप यहाँ पे definitely government job कर सकते होगर आपके पास particular कोई एक skill है या like एक language में आप expert होगी मैं इसमें बात्चीत अच्छे से कर सकता हूँ तो definitely apply करना चाहिए यह एक government job है जहां पे hundred person आपको money मिलता है यह साथ में अगर आपके पास qualification नहीं है तो भी definitely कर सकते हो और यहाँ पे अगर आप यह job apply करना जाते हो तो देखिए simply यहाँ पे mention है click here to apply now आपको इस पे click करना है जैसे इस पे click करते हो देखो यहाँ पे page open हो कि आ गया यहाँ पे mention है recording job opening यहाँ पे mention है यहाँ पे simply आपको क्या करना है अपना email address feel करना है next करना है कुछ simple basic से आपका step पुछे जाएंगे उसके answers देने है और easily यहाँ से आप apply कर सकते हो तो यहाँ से आप government job apply कर सकते हो अगर आपके पास particular skill का knowledge है particular skill में लाइक में गुजरादी में बाचित कर सकता हूँ या हिंदी में या इंगलीज में तो definitely apply करना चाहिए यहाँ पे आपको एक अच्छी खासी सेरे के साथ government job मिल सकती है तो definitely apply करना चाहिए और मेरे एसे इस वीडियो देखने के लिए मेरी YouTube चैनल को like कीजिए subscribe कीजिए and follow कीजिए thank you